जॉर्ज सोरोस की रणनीति क्या भारत में सफल होगी? ऐसा कहा जाता है कि इस विश्व में इतना अन्न उपलब्ध है कि हर किसी की भूख मिट सके, लेकिन किसी एक व्यक्ति की लालसा पूरी हो सके इतना उपलब्ध नहीं है. जॉर्ज सोरोस जी की कुंडली जब हम देखते हैं तो केवल पैसा और पैसे के लिए सब कुछ ये भूमिका दिखाई देती है. विशेष बात है कि उसमें वे लगातार सफल भी हुए हैं. बचपन में किसी को किसी चीज़ में बड़ी परेशानी होती है तो कई बार वह चीज़ उसके लिए अगले जीवन का लक्ष्य बन जाती है. ऐसा ही कुछ स्थिति जॉर्ज सोरोस जी की है. उनका जीवन यदि हम देखें तो अपनी बुद्धिमत्ता से, कर्तृत्व से, पैसे प्राप्त करने की तीव्र लालता, लालसा से किसी भी कीमत पर साम दाम दंड भेद का उपयोग कर पैसे कमाए और उसे काबिज करे, ऐसी भूमिका से उन्होंने पैसे कमाया है. उसके लिए जो करना पड़े वो सब उन्होंने किया है. नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ. आज हम अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर वार्तालाप करने वाले हैं. वह विषय है कि जॉर्ज सोरोस जी की रणनीति क्या भारत में सफल होगी? जॉर्ज सोरोस ये नाम संपूर्ण विश्व को परिचित है. उन्हें हम विश्व का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति भी कह सकते हैं, क्योंकि अमेरिका, ब्रिटेन जैसे कई देशों की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाले व्यक्तित्व के रूप में उनकी पहचान है. इससे हम उनकी शक्ति का अंदाज़ा लगा सकते हैं. अब उनका ध्यान हमारे भारत देश पर केंद्रित हुआ है, जिस कारण ये प्रश्न निर्माण हुआ है कि जॉर्ज सोरोस की रणनीति क्या भारत में सफल होगी? अर्थात हम राजनीतिक आर्थिक विश्लेषक नहीं हैं, लेकिन ज्योतिष के माध्यम से क्या इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, ऐसा विचार हम अवश्य करते हैं, क्योंकि अंत में ये देश की अस्मिता का, प्रतिष्ठा का विषय है. इसीलिए आज हम जॉर्ज सोरोस की कुंडली का अध्ययन करने वाले हैं और प्रश्न के उत्तर तक पहुंचने का प्रयास भी करने वाले हैं. इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना ना भूलें. साथ ही जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करें, आपके विचार कमेंट करें. जॉर्ज सोरोस अमेरिका के बड़े उद्योगपति और निवेशकर्ता है, लेकिन वे स्वयं को सामाजिक कार्यकर्ता कहना पसंद करते हैं. कुल मिलाकर उनका कर्तृत्व कई देशों की राजनीति, उद्योग और अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाला रहा है. उस, उसके लिए आवश्यक यंत्रणा और पैसा उनके पास भरपूर है. उनका जन्म 1930 में हंगेरी की राजधानी बुडापेस्ट में हुआ. सन सत्तालीस में वे अपने परिवार के साथ लंदन में आए. छप्पन को वे अमेरिका में गए. वहाँ उन्होंने बड़ा कर्तृत्व कर नाम, पैसा, प्रतिष्ठा सब कुछ कमाया.
उन्हें संपूर्ण विश्व की कई मीडिया कंपनियों ने में भी निवेश किया है, लेकिन अनैतिक मार्ग से पैसा कमाने का बड़ा आरोप उन पर सदैव लगता है. ऐसा कहा जाता है कि जब जॉर्ज बुश दूसरी बार अमेरिका के राष्ट्राध्यक्ष पद के चुनाव में खड़े थे, तब उन्हें हराने में जॉर्ज सोरोस का बड़ा हाथ था, जिसके लिए उन्होंने करोड़ों रुपए खर्च किए. कुछ ऐसा ही प्रभाव कई देशों की राजनीति पर उन्होंने डाला है. अब उनका ध्यान हमारे भारत देश पर केंद्रित हुआ है. ऐसा कहा जाता है कि इस विश्व में इतना अन्न उपलब्ध है कि हर किसी की भूख मिट सके, लेकिन किसी एक व्यक्ति की लालसा पूरी हो सके इतना उपलब्ध नहीं है. जॉर्ज सोरोस की कुंडली जब हम देखते हैं तो केवल पैसा और पैसा के लिए सब कुछ ये भूमिका दिखाई देती है. विशेष बात है कि उसमें वे लगातार सफल भी हुए हैं. बचपन में किसी को किसी चीज़ से बड़ी परेशानी होती है तो कई बार वह चीज़ उसके अगले जीवन का लक्ष्य बन जाती है. ऐसा ही कुछ स्थिति जॉर्ज सोरोस की है. उनका जीवन यदि हम देखें तो अपनी बुद्धिमत्ता से, कर्तृत्व से, पैसे प्राप्त करने की तीव्र लालसा से, किसी भी कीमत पर साम दाम दंड भेद का उपयोग कर पैसे कमाए और उसे काबिज करे, ऐसी भूमिका से उन्होंने पैसे कमाया है. उसके लिए जो करना पड़े वह सब उन्होंने किया है. ब्रिटेन जैसे कई देशों की अर्थव्यवस्था को नीचे लाने में उनकी बड़ी भूमिका रही है. पैसे को अपनी ओर खींचने का उनके पास बड़ा कौशल है, जिसका उपयोग करने में वे सफल हुए हैं. कई देशों पर उन्होंने विभिन्न पद्धतियों से प्रयोग किए, जिसके लिए उन्होंने समय-समय पर उस देश की विरोधी पार्टी की भी मदद ली है. कुछ ऐसा ही प्रयोग अब उन्होंने जब भारत पर किया, उस उनके पास भरपूर पैसा है. विरोधी दल, मीडिया, देश के गुप्त शत्रु या सत्ता के विरोधी लोगों को इकट्ठा करने का काम वे करते हैं. वर्तमान स्थिति के सोशल मीडिया के जो विशेषज्ञ हैं उनका भी उपयोग वे करने लगे, क्योंकि एक समय पर अखबार या न्यूज़ चैनल की जो शक्ति थी, आज वही सोशल मीडिया की भी शक्ति है. ऐसी एजेंसीज का वो पूरा उपयोग करते हैं, उन्हें फंडिंग करते हैं और शांति से देश विरोधी गतिविधियां करते रहते हैं. देश की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने के लिए शेयर मार्केट में बड़ी हलचल निर्माण करना और भ्रांतियों का शिकार होकर जब लोग अपने पैसे बचाने जाते हैं तब उसका दुरुपयोग करना, ये सब वे आज कर सकते हैं, क्योंकि उनकी कुंडली में वैसी ग्रह स्थिति है. पैसा कमाना यही उनके जीवन का एकमात्र लक्ष्य है. जॉर्ज सोरोस की कुंडली पर विचार करें तो राशि स्वामी लाभ स्थान में विराजमान है.
उसकी दृष्टि राशि पर है, उनकी कुंभ राशि है. राशि स्वामी शनिदेव मूल कुंडली में अग्नि तत्व में विराजमान है तो नवमांश कुंडली में जल तत्व में गए हैं, जिस कारण ठंडे दिमाग से पूरे लक्ष्य को प्राप्त करना, अपना स्वार्थ पूरा करना, ये विभाग सामने आता है. महत्वपूर्ण बात है कि इस कुंडली के बुध और शुक्र ये दोनों ग्रह नवमांश कुंडली में उच्च अवस्था को प्राप्त हुए हैं. गुरुदेव भी स्वराशि के हैं. शुक्र और गुरु का शनिदेव के साथ नवपंचम योग हुआ है. बुध ग्रह से लाभ योग हुआ है, साथ ही शनि मंगल में भी लाभ योग बना है. इस ग्रह स्थिति के कारण वे अपने कार्य में लगातार सफल होते रहे हैं. वे कार्य उचित है या अनुचित है, उसकी अपेक्षा उनकी कुंडली इस दृष्टि से प्रबल होने के कारण उन्हें सफलता मिलती रही. शांत दिमाग से निर्णय लेकर कार्य करना, उसके लिए जितना आवश्यक हो उतना पैसा खर्च करना और अपने लक्ष्य को प्राप्त करना, फिर उसके लिए वे किसी देश को भी बर्बाद कर सकते हैं. जॉर्ज सोरोस ने ऐसा प्रयोग अमेरिका पर किया. अब उनका ध्यान अपने भारत देश पर है. भारत लूटना ही उनका मुख्य उद्देश्य है, क्योंकि भारत तेजी से विकसित होने वाली अर्थव्यवस्था के रूप में विश्व के सामने आ रहा है, जिस कारण उन्होंने कुछ वर्षों से भारत पर अपना ध्यान केंद्रित किया है, जिसके लिए उन्होंने विरोधियों से भी हाथ मिलाया. ये बात हर भारतीय जानता होगा. अत्यंत बड़े स्तर पर फंडिंग हो रही है. कुछ यूट्यूबर्स को भी वहाँ से फंडिंग मिल रही है. अखबार हो, न्यूज़ चैनल हो, सभी को बड़ा फंडिंग मिल रहा है. जॉर्ज सोरोस विभिन्न प्रकार से वैसी योजनाएं बना रहे हैं. अर्थात शेयर मार्केट को विचलित करना हो या व्यावसायिक उद्योगपति के विरुद्ध विभिन्न पद्धतियों से रिपोर्ट सामने लाकर बदनामी करना, ऐसा शुरू है. ब्रिटेन में भी उन्होंने ऐसे रिपोर्ट सामने लाए थे, उसमें वे सफल भी हुए थे. हमारे देश में भी उन्होंने अदानी ग्रुप और वेदांता ग्रुप को टारगेट किया था. उस माध्यम से उन्होंने भारत की प्रतिष्ठा को बड़ी क्षति पहुंचाई थी. ऐसे कई प्रयास उन्होंने अब तक किए हैं, जिसमें कुछ हद तक सफल भी हुए हैं. अर्थात सभी को विश्वास था कि इस चुनाव में बीजेपी पुनश्च इतिहास रचेगी, उन्हें अधिक सीट मिलेगी जो मिल नहीं पाई, क्योंकि वहाँ पर बाहरी मदद दिखाई दे रही थी. हमारे 2023 के एक वीडियो में मैंने बताया था कि बाहर से आने वाले पैसों के अनुचित उपयोग होगा और भारत के राजनीति में बड़ा बदलाव होगा. फिर भी हमारा भारत देश अलग है, हमारे देश की एक अलग शक्ति है, हमारे संस्कृति की शक्ति अत्यंत बड़ी है.
अर्थात इतिहास देखा जाए तो भारत पर जितने आक्रमण हुए हैं उतने यदि किसी और देश पर हुए होते तो वह देश पूरा बर्बाद हो जाता, लेकिन उसमें भी भारत ने अपने अस्तित्व को बनाए रखा, जिस कारण बड़ा पैसा खर्च करने के बाद भी जॉर्ज सोरोस को पूरी सफलता अब तक मिल नहीं पाई। तो आज का मुख्य प्रश्न है कि क्या वे भारत के संदर्भ में सफल होंगे? उसी का उत्तर प्राप्त करने के लिए आज हम उनकी कुंडली का अध्ययन करेंगे। इस कुंडली में कई चीज़ें हैं। ये कुंभ लग्न की कुंडली है। ठीक है, ये लोग अत्यंत बुद्धिमान होते हैं। साथ ही कुंडली में राहु और केतु दोनों ही वर्गोत्तम है। तृतीय स्थान में वर्गोत्तम राहु और भाग्य स्थान में वर्गोत्तम केतु ग्रह विराजमान है। राहु केतु की स्थिति उन्हें अपनी इच्छा पूर्ति के उद्देश्य से सब कुछ करने के लिए प्रवृत्त करती है, क्योंकि जैसा हमें पता है राहु अर्थात सिर होता है जो मेष राशि में विराजमान है। किसी भी स्थिति में मुझे यह चाहिए, इस प्रकार इन लोगों की भूमिका होती है। केतु भाग्य स्थान में विराजमान है, जिस कारण उनके पास बुद्धि नहीं होती, वह केवल कार्य करता है। ये दोनों ग्रह वर्गोत्तम होते हुए शनि जैसे ग्रह की दृष्टि राशि पर है। गुरु ग्रह मूल कुंडली में शत्रु राशि में और निर्बली है, नवमांश कुंडली में स्वराशि का है, लेकिन शुक्र वहीं पर उच्च अवस्था में है। शुक्र का अर्थ पैसा होता है। वह नवमांश कुंडली के धन स्थान में उच्च अवस्था को प्राप्त हुआ, अर्थात नवमांश कुंडली का धनेश और लाभेश का गठबंधन धन स्थान में हुआ है। साथ ही शनि षष्ठ स्थान में जाकर निर्बली हुआ है। आत्मिक बल रवि ग्रह से देखा जाता है। रवि ग्रह भी यहाँ पर निर्बली है, जिस कारण आत्मिक बल का विषय समाप्त हो जाता है और भौतिक बल सामने आता है। उस अनुसार जॉर्ज सोरोस जी आत्मिक बल से परिपूर्ण है। उनके पास बुद्धिमत्ता है, जिस कारण उन्हें अब तक बड़ी सफलता भी मिली है। बड़ा पैसा उन्होंने कमाया है, इतना कि किसी देश से भी अधिक पैसा उनके पास है। इतने वे सफल हुए हैं। ठंडा रक्त, ठंडी बुद्धिमत्ता, मुझे किसी भी स्थिति में प्राप्त करना है, ये मानसिकता, इस प्रकार उनका मार्गक्रमण रहा। उसमें अब हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उनकी नज़र भारत पर है। भारत के संदर्भ में उनकी भूमिका को देखा जाए तो आगे क्या होगा, लेकिन यहाँ पर कहीं न कहीं उनकी कुंडली असफलता दिखा रही है। उनके जीवन की यह सबसे बड़ी असफलता होगी, अर्थात उनकी गतिविधियाँ क्या भारत को प्रभावित करेगी?
तो हाँ, अवश्य करेगी. वास्तव में भारत उनसे प्रभावित हुआ भी है. अपने देश में कई नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश हुआ है, उनमें से कुछ प्रबल भी है, जिससे भारत को बड़ा नुकसान हुआ है. अब अगला मुख्य प्रश्न है कि क्या यह परेशानी बढ़ने वाली है? तो हाँ, परेशानी बढ़ने की संभावना अवश्य है, क्योंकि पैसा अपना कार्य करता है. पैसों से कई चीज़ें प्राप्त हो सकती है. संघर्ष करने के लिए विरोधियों को पैसा दिया जाता है, पैसा देकर लोगों को खरीदा जाता है. पैसों से कई चीज़ें प्राप्त हो सकती है. संघर्ष करने के लिए विरोधियों को पैसा दिया जाता है, पैसे देकर लोगों को खरीदा जाता है, फर्जी आंदोलन खड़े किए जाते हैं, जिस कारण देश की शक्ति कम होती है, सत्ता को विचलित किया जाता है. यह सब हमारे भारत देश में भी शुरू है और उसका दुष्प्रभाव सामने आया है. लेकिन उसमें भी महादशा का विचार करें तो जॉर्ज सोरोस को अब राहु में गुरु के अंतर्दशा शुरू है. यहाँ पर वे कहीं न कहीं असफल हो सकते हैं. जब किसी धार्मिक संस्कृति के विरुद्ध या जिनकी संस्कृति का पहिया मजबूत है, ऐसे देश के विरुद्ध जब वे कार्य करेंगे तब वे असफल होंगे. यह उनकी कुंडली की सबसे बड़ी बात कही जा सकती है. उस अनुसार अब उन्हें राहु में गुरु की अंतर्दशा है. नवमांश कुंडली का राहु मेष राशि का अग्नि तत्व का है, सिर पर और गुरु व्यय स्थान में विराजमान है, जिस कारण सामने वाले देश की सांस्कृतिक प्रबलता उन्हें असफलता दिलाएगी, ऐसी उनकी कुंडली बता रही है. भारत पर क्या संकट है? तो हाँ, संकट अवश्य है, उसे हम नज़रअंदाज कर नहीं सकते. लेकिन जिस प्रकार आज तक हमारा देश विभिन्न आक्रमणों से बाहर निकला है, उसी प्रकार वह इस संकट से भी बाहर निकलेगा, सफल भी होगा. इस प्रकार जॉर्ज सर सोरोस की रणनीति क्या भारत में सफल होगी, ये विषय समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है. आपके विचार अवश्य कमेंट करें. अगले भाग में हम ज्योतिष की नवीनतम जानकारी के साथ पुनश्च मिलेंगे. धन्यवाद. शुभम भवतु. जय ज्योतिष.
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें. धन्यवाद.